हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे एक नई श्रृंखला की शुरुआत, जिसमें क्लास इलेवेंथ हिस्ट्री के कुछ most important questions chapter wise हम लेंगे। तो इसमें हमने लिया है चैप्टर टू, तो इसका संपूर्ण निचोड़ हम इसमें निकालेंगे, यानी कि अगर आप इसको कर लेते हैं तो आपको लगभग सभी प्रश्न जो हैं इसी में से परीक्षाओं में पूछे जाने की संभावना मिल जाती है। तो हमारा पाठ का नाम है लेखन कला और शहरी जीवन, यानी कि राइटिंग एंड सिटी लाइफ। तो ये हिस्ट्री क्लास इलेवेंथ का चैप्टर नंबर टू है। तो इसीलिए इस श्रृंखला में, क्योंकि पहला पार्ट डिलीट हो चुका है इस वर्ष के लिए, तो हमने इसका जो दूसरे पार्ट से ही इसको शुरू कर रहे हैं। तो ये पहला भाग है, आप मेरे साथ जुड़े रहिएगा तो आपको चैप्टर वाइज इसी तरह से प्रश्नों को हम दिखाते रहेंगे। तो शुरू करते हैं वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया शब्द से आप क्या समझते हैं, यानी कि what do you understand by the term Mesopotamia. तो यहाँ आपको मेसोपोटामिया शब्द का अर्थ बताना है। तो इसका उत्तर जो है वो आप सोच कर अगर जैसे यहाँ बताते हैं तो वो इस प्रकार होगा कि यह ग्रीक भाषा से लिया गया है, और यानी कि ये मेसोपोटामिया ग्रीक भाषा का शब्द है और इसका अर्थ होता है नदियों के मध्य का क्षेत्र, यानी कि ये दो नदियों के बीच का क्षेत्र है, जिसे हमारे यहाँ दोआब भी कहते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि मेसोपोटामिया में दजला और फरात दो नदियाँ हैं, तो उनके बीच की जो उपजाऊ भूमि है उसको मेसोपोटामिया नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर दो है, लिखित इतिहास की शुरुआत में मेसोपोटामिया सभ्यता की भूमि क्या थी, यानी कि मेसोपोटामिया जो है जब लिखित इतिहास शुरू हुआ है, यानी कि लेखन शुरू हुआ और इतिहास लिखना शुरू हुआ, तो मेसोपोटामिया की सभ्यता किस भूभाग पर थी ये आपको बताना है। तो इसका उत्तर होगा, जब आप देंगे कि मेसोपोटामिया के किस भूक्षेत्र पर यह सभ्यता का विकास हुआ, तो इसका उत्तर होगा सुमेर और अकद, यानी कि शुरू में ये सभ्यता सुमेर में और फिर उसके बाद अकद में विकसित हुई थी। क्वेश्चन नंबर तीन है, बेबीलोन एक महत्वपूर्ण शहर कब बना, यानी कि when did Babylon become an important city. तो इसका उत्तर आपको देना है। तो उत्तर इस प्रकार है कि ये 200 ईस्वी पूर्व के बाद, यानी कि आफ्टर 200 बीसी बिफोर क्राइस्ट, ये जो है महत्वपूर्ण शहर बन गया था। क्वेश्चन नंबर चार है, किसने असीरियाई वर्चस्व से बेबीलोन को मुक्त किया था, यानी कि who had released Babylonia from Assyrian domination. तो इसका उत्तर जो है आपको बताना है कि असीरिया का जब वर्चस्व था, यानी कि वो इस पे हावी था, उसी का शासन चलता था, तो बेबीलोन को किसने मुक्त कराया। तो इसका उत्तर है 625 ईस्वी पूर्व में नेबोपोलसर ने इसको मुक्त कराया था। क्वेश्चन नंबर पाँच है, स्वतंत्र बेबीलोन का अंतिम शासक कौन था, यानी कि who was the last ruler of independent Babylon. तो इसका जो उत्तर होगा वो है नेबोनिडस, यानी कि नेबोनिडस जो है इसका अंतिम शासक था बेबीलोनिया का। क्वेश्चन नंबर छः है, मेसोपोटामिया सभ्यता की भौगोलिक विशेषता और सीमा क्या है, यानी कि write geographical features and extent of Mesopotamia civilization. तो इसका उत्तर है, उत्तर पूर्व में मैदानी भाग जो वृक्षों से ढकी पर्वत श्रृंखलाओं से घिरा हुआ है, वो जो है इसका एक पार्ट है उत्तर पूर्व में, यानी कि इसके पर्वत श्रृंखलाएं हैं उनसे ये घिरा हुआ है जो वृक्षों से ढकी हुई हैं। और उत्तर की जो भूमि है वो ऊंची है और वहाँ स्टेपी घास के मैदान हैं और दक्षिण पश्चिमी भाग में मरुस्थल है और दजला और फरात नदियों के मध्य का जो क्षेत्र है वो उपजाऊ मैदान थे। तो इस तरह से हम इसकी भौगोलिक विशेषताओं का वर्णन कर सकते हैं कि मेसोपोटामिया का उत्तरी पूर्वी जो मैदान है वो ऊंची पर्वत श्रृंखलाओं से घिरा हुआ है जो वृक्षों से ढकी हुई हैं, और उत्तर की जो भूमि है वो ऊंची है और वहाँ पे स्टेपी घास के मैदान हैं, जैसा कि आप जानते हैं वहाँ पशुपालन इसीलिए अधिक होता है। और दक्षिण पश्चिम का जो भाग है वो मरुस्थल है और दजला और फरात नदियों के बीच का जो क्षेत्र है वो जो है काफ़ी उपजाऊ है। दक्षिणी भाग जो है इसका वो काफ़ी उपजाऊ है। तो इस तरह से इसकी भौगोलिक विशेषताओं का हम वर्णन कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सात है, मेसोपोटामिया में उगाई जाने वाली फसलों का नाम बताइए, यानी कि name the crops grown in the Mesopotamia. तो इसका जो जवाब आप सोच सकते हैं कि यहाँ कौन-कौन सी फसलें होती हैं। तो फसलों के नाम हैं गेहूं, जौ, मटर आदि, यानी कि वीट, बार्ले, पीज एटसेट्रा। तो यहाँ पे गेहूं होती है, जौ होते हैं, मटर आदि होते हैं। तो इस तरह से क्योंकि ये भूमि काफ़ी उपजाऊ थी तो इस तरह की फसलें यहाँ पर उगाई जाती थी। क्वेश्चन नंबर आठ है, मेसोपोटामिया में प्रकृति द्वारा समर्थित उद्योगों का नाम बताइए, यानी कि name the industry supported by the nature in the Mesopotamia. तो प्रकृति द्वारा समर्थित का मतलब होता है जिसमें नेचर की यानी कि प्रकृति की मदद मिलती है, यानी कि प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके जो उद्योग धंधे चल रहे हैं उनके आपको नाम बताने हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो है कि कृषि या खेती जो है, पशुपालन यानी कि भेड़ बकरी पालना, और डेयरी यानी कि इनका दूध उत्पादन करना और दूध से संबंधित चीज़ों को, तो डेयरी उद्योग और साथ ही साथ भेड़ वगैरह से जो ऊन प्राप्त होती है, तो ये सब चीज़ें जो हैं प्रकृति प्रदत्त हैं। तो ये उद्योग हमारे जो मेसोपोटामिया में होते थे ये प्रकृति द्वारा समर्थित उद्योग होते थे।
तो क्वेश्चन नंबर नौ है, शहरीकरण क्या है, यानी कि व्हाट इज़ अर्बनाइजेशन। तो इसका उत्तर होगा कि शहरीकरण का अर्थ है प्राथमिक व्यवसायों, यानी कि जो शुरुआत में जो प्रकृति प्रदत्त जो व्यवसाय थे, जैसे कृषि, मछली पकड़ना, पशुचारण करना, शिल्पकारी आदि थे, जो प्राथमिक उद्योग धंधे थे, यानी कि सभ्यता की शुरुआत में जो उद्योग धंधे थे या जो गांवों में आमतौर पर या एक सामान्य व्यक्तियों द्वारा किए जाते हैं, उनके वो उन्हें प्राथमिक जो व्यवसाय कहते हैं, उनसे द्वितीयक व्यवसायों में, द्वितीयक व्यवसाय में यानी कि सेकंड स्टेज के जो व्यवसाय हैं, जैसे विनिर्माण यानी कि एग्रीकल्चर से, मछली पकड़ने से, पशुचारण, शिल्पकारी से आप सेकंड स्टेज में आ जाते हो, जिसमें विनिर्माण का मतलब है कि आप कंस्ट्रक्शन में हो, प्रसंस्करण यानी कि प्रोसेसिंग में और व्यापार यानी कि ट्रेड में आ जाते हो। और उससे अलावा द्वितीय व्यवसायों के अलावा तृतीयक जो व्यवसाय हैं जो कि सर्विसेज से जुड़े हुए हैं, यानी कि सेवाओं से जुड़े हुए हैं, उनको आप उनमें शिफ्ट कर जाते हो। तो अर्थव्यवस्था में जो इस तरह के परिवर्तन होते हैं वो शहरीकरण कहलाता है। यानी कि आप ये समझे कि शहरीकरण का अर्थ गांव से शहर में बदल जाना नहीं है, बल्कि इसका अर्थ है कि प्राथमिक व्यवसायों से आप द्वितीयक व्यवसायों या तृतीयक व्यवसायों में जो शिफ्ट हो जाते हैं, यानी कि लोगों का जीवन यापन या अर्थव्यवस्था जो है, जो कि खाली कृषि, मछली पकड़ने, पशुचारण, शिल्पकारी, शिकार आदि पर ना निर्भर रह के उसके अलावा वो मैन्युफैक्चरिंग, प्रोसेसिंग, ट्रेड यानी कि व्यापार और सर्विसेज के क्षेत्र में शिफ्ट हो जाती हैं। तो इस तरह की व्यवस्था हो जाने को शहरीकरण या अर्बनाइजेशन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, मेसोपोटामियन शहरों में आयातित आवश्यकताओं के नाम लिखिए, यानी कि write the names necessities important into Mesopotamian cities, यानी कि आपको बताना है कि किन चीज़ों का आयात मेसोपोटामिया के शहरों में किया जाता था या शहरों की आवश्यकताएं क्या थी जो बाहर से सामान मंगाकर जिनकी पूर्ति की जाती थी। तो इसका उत्तर है कि ये वस्तुएं थी लकड़ी, तांबा, टिन, चांदी, सोना, सीप और विभिन्न प्रकार के कीमती पत्थर। तो ये सब जो हैं शहरों में मेसोपोटामिया के अन्य देशों से अन्य स्थानों से आयात किए जाते थे। और ये आयात जो है तुर्की और ईरान से बहुतायत से किया जाता था, यानी कि मैक्सिमम चीज़ें जो हैं इन दो देशों से मंगाई जाती थी। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, परिवहन का सबसे सस्ता तरीका क्या था, यानी कि what was and is the cheapest mode of transport. तो इसका जो है आपको उत्तर बताना है कि पहले भी क्या था और अब भी क्या है, सबसे सस्ता तरीका क्या है परिवहन का, ट्रांसपोर्टेशन का, एक स्थान से दूसरे स्थान पर सामान को ले जाने का तरीका क्या है। तो इसका उत्तर ये होगा कि जल परिवहन यानी कि वाटर ट्रांसपोर्टेशन जो है वो सबसे सस्ता है, यानी कि समुद्र और नदियों के मार्ग का उपयोग करके ये सामान को एक दूसरे स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना सबसे सस्ता साधन है। तो क्वेश्चन नंबर बारह, लेखन पट्टिकाएँ क्या हैं, यानी कि व्हाट आर टैबलेट्स। तो ये एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका उत्तर जो है ये होगा कि मिट्टी को गूंथ कर आयताकार आकार की पट्टिकाओं के ऊपर उनके सूख जाने से पहले सरकंडे से कीलाकार वर्णमाला में लिखी गई पट्टिकाओं को कहते हैं लेखन पट्टिकाएँ। तो लेखन पट्टिकाओं का मतलब हुआ कि आपने मिट्टी ली, उसे गूंथ कर उसकी आयताकार पट्टियाँ बनाई और इससे पहले कि वो सूख जाएं तो सरकंडे की तीखी नोक से कीलाकार उस पे वर्णमाला में जो लिखा जाता है जिन पट्टिकाओं पर, उन पट्टिकाओं को लेखन पट्टिकाएं या टैबलेट्स कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह है, मेसोपोटामियंस द्वारा लिखित या स्क्रिप्ट की शैली क्या है, यानी कि उनके द्वारा जो लिखा गया है उसकी लिपि क्या है, आपको ये बताना what is the style of writing और स्क्रिप्ट यूज्ड बाय मेसोपोटामियंस। तो इसका उत्तर आपको बताना है। तो उत्तर यह है कि यह मिट्टी की लेखन पट्टिकाओं पर लिखे गए संकेतों और संख्याओं की तरह एक तस्वीर है, यानी कि इनकी जो लिपि है वो चित्रलिपि है। तो आप इसका उत्तर चित्रलिपि भी लिख सकते हैं जो कीलाकार अक्षरों में लिखी जाती थी। तो इसमें बैलों, मछलियों, अनाजों, संख्या, नावों, औजारों आदि के चित्र मुख्य रूप से विभिन्न चिन्हों के साथ खींचे जाते थे। तो ये इस तरह से जो अक्षर बनाए जाते थे उसमें कहने का मतलब ये है कि बैल, मछली, अनाज या नावों की संख्या वगैरह, औजार या किसी नंबर को बताना है तो वो चित्र के रूप में चिन्हों के साथ बताए जाते थे। तो इनकी संख्या जो वो और संकेतों के द्वारा जो है जो भी दिखाया जाता था वो तस्वीरों के रूप में दिखाया जाता था। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि मेसोपोटामिया की जो लिखित स्क्रिप्ट शैली है वो चित्रात्मक थी और कीलाकार थी। क्वेश्चन नंबर चौदह है कि किस बिंदु पर मेसोपोटामिया के शहरों में लेखन शुरू हो गया था, यानी कि at what point to need the writing would have begun in Mesopotamian cities. तो इसका उत्तर है कि लेखन तब शुरू हुआ होगा जब समाज को लेन देन का स्थायी लेखा जोखा रखने की आवश्यकता हुई होगी। यानी कि पहले आप जानते हैं कि व्यापार या लेन देन सीमित मात्रा में होता था और वस्तु विनिमय द्वारा ही काम चल जाता था।
लेकिन जब व्यापार जो है बढ़ गया और व्यापक रूप से होने लगा तो जो लेन देन है उसको रिकॉर्ड रखना, क्योंकि उधार भी होता था और लेन देन बड़ी मात्रा में होता था, तो उसको लिखित रूप में रखना आवश्यक हो गया था। तो जब उसका स्थायी लेखा जोखा रखना पड़ा तो लेखन की आवश्यकता को महसूस किया गया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, पुरातत्वविदों के लिए मिट्टी की लेखन पट्टिकाएँ किस हद तक मददगार साबित हुई, यानी कि to what extent of clay tablet did prove helpful to archaeologists. तो इसका उत्तर जो है वो ये है कि पुरातत्वविदों ने मिट्टी की लेखन पट्टिकाओं के माध्यम से मेसोपोटामिया के जीवन और रहन-सहन के बारे में आसानी से जानकारी प्राप्त कर ली, यानी कि इन लेखन पट्टिकाओं की मदद से उन्हें यहाँ के लोगों का रहन-सहन, उनके धार्मिक जीवन, उनके व्यापार आदि के बारे में, पारिवारिक जीवन, सामाजिक जीवन आदि के बारे में जानकारी बहुत आसानी से उपलब्ध हो गई, जबकि ऐसा सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में हम नहीं कह सकते। तो समकालीन जीवन का एक विशाल लेखा जो है इसके माध्यम से प्राप्त किया गया। यही कारण है कि सिंधु घाटी सभ्यता से अधिक विवरण पुरातत्वविदों ने मेसोपोटामिया में आम लोगों के जीवन में के बारे में प्राप्त कर लिया था। तो मैं सिंधु घाटी सभ्यता जो इसकी समकालीन सभ्यता थी, क्योंकि उसके बारे में जो भी कुछ जानकारी उपलब्ध है उसको अभी तक ना तो पढ़ा पढ़ा जा सका है, तो इसीलिए उसके बारे में कुछ विशेष जानकारी नहीं है। जबकि मेसोपोटामिया के जीवन और रहन-सहन और उन लोगों के बारे में जो भी जानकारी है वो ज़्यादा विशाल पैमाने पर हमारे को जल्दी ही उपलब्ध हो गई। क्वेश्चन नंबर सोलह है, मेसोपोटामिया की सभ्यता में साक्षरता की स्थिति क्या थी, यानी कि what was the position of literacy in Mesopotamian civilization. तो इसका उत्तर जो है ये है कि मेसोपोटामिया में साक्षरता दर काफ़ी कम थी, क्योंकि पहला कारण ये है कि स्वर और व्यंजन के स्थान पर क्यूनिफॉर्म के संकेतों को जो है प्रयोग में लाया जाता था। यानी कि जैसे आजकल हम स्वर और व्यंजन यानी कि वोवल्स एंड कॉन्सोनेंट्स यूज़ करते हैं भाषा को लिखने के लिए, तो उसके स्थान पर क्यूनिफॉर्म संकेत जो होते थे यानी कि चित्रात्मक जो संकेत होते थे उनका प्रयोग किया जाता था, जो संख्या में बहुत अधिक होते थे और उनको समझना सबके बस की बात नहीं होती थी। दूसरा है कि वर्णमाला में सैकड़ों की संख्या में जो जटिल संकेत होते थे और इनको याद रखना बहुत दुष्कर कार्य था, यानी कि मुश्किल कार्य था। तो इतनी भारी मात्रा में पहले तो संकेतों को बनाना ही मुश्किल है और फिर उनको याद रख पाना उससे भी कठिन कार्य है कि किस चीज़ के लिए किस प्रकार का संकेत प्रयोग किया जाना है चाहिए। और तीसरा ये है कि मिट्टी की पट्टिकाओं को, को जो है उसी पर उनका लेखन करना आता था। तो मिट्टी की पट्टिकाओं को पहले मिट्टी को गूंथ कर बनाने के बाद सूखने से पहले ही उस पर लिखना पड़ता था। तो विद्यार्थियों के लिए, जो शिक्षार्थी हैं, विद्यार्थी हैं, उनके लिए कार्य बहुत कठिन होता था। जैसे आजकल तो हम पेज पर बड़ी आसानी से लिख लेते हैं कॉपी पेन का इस्तेमाल करके, लेकिन उस समय लेखन कला जो है वो बड़ा कठिन कार्य था कि पहले मिट्टी को गूँथो, उससे जो आयताकार पट्टिकाएँ बनाओ और इससे पहले कि वो सूख जाएँ उस पर लिख भी डालो, तो ये एक मुश्किल कार्य होता था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, उरुक शब्द का क्या अर्थ है, यानी कि what is meant by the term Uruk. तो ये उरुक शब्द का आपको अर्थ बताना है। तो इसका जो अर्थ है वो है कि शहर की उत्कृष्टता, यानी कि सिटी पार एक्सीलेंस। क्वेश्चन नंबर अठारह है, मेसोपोटामिया में कृषि के प्रमुख खतरे क्या थे? तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी कि कृषि कार्य दुष्कर क्यों था या कृषकों के आगे क्या समस्याएं थी, इस बारे में जो प्रश्न आते हैं ये काफ़ी बार दोहराए जाते हैं। तो what were the major hazards to agriculture in Mesopotamia, तो इसका uh, जो उत्तर होगा वो ये होगा, पहला जो खतरा था वो ये था कि फरात नदी की जो उपनदियाँ और नहरें थी उनमें बार-बार जो है बाढ़ आने से फसलों को नुकसान पहुंचता था। यानी कि ये नदियों में जो न, दोनों नदियाँ दजला और फरात थी और साथ ही साथ उसकी सहायक नदियाँ जो उपनदियाँ थी, नहरें थी, उनमें बार-बार बाढ़ आती थी जिससे फसलों को नुकसान पहुंचता था। और दूसरा ये है कि नदी के ऊपर और गांव में रहने वाले जो लोग थे उनके द्वारा पानी का दुरुपयोग करना, यानी कि जो ऊपरी भागों में, जैसा कि आपको पता है कि उत्तरी भाग ऊंचाई पे है और दक्षिणी जो उपजाऊ भाग है वो नीचे है, तो ऊपर के भागों में जो लोग रहते थे वो पानी का अधिक उपयोग करते थे, अधिक मात्रा में अपने खेतों की सिंचाई के लिए उनको उपयोग करते थे और निचले भागों में रह जो कृषि कार्य करते थे उनके पास पानी कम मात्रा में पहुंचता था। और तीसरा ये है कि ऊपरी भाग के जो किसान थे तो वो नहरों से जानबूझकर गाद भी नहीं निकालते थे, यानी कि जो नहरों में कीचड़ भर जाता था उसको जानबूझ के नहीं निकालते थे ताकि निचले भागों तक पानी कम से कम पहुँचे। तो ये जो दिक्कत थी वो उसकी वजह से जो है ऊपरी भाग में रहने वाले किसानों और नीचे भागों में रहने वाले किसानों में अक्सर झगड़े भी हुआ करते थे। और चौथा जो कारण था वो कारण ये था कि जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तरी भाग के जो लोग थे वो स्टेपी घास के मैदानों में पशुपालन करते थे, तो वो कई बार जो है दक्षिणी भागों में भी आ जाते थे व्यापार और चारे की तलाश में। तो ये पशु चारकों द्वारा भी फसलों को नुकसान पहुंचाया जाता था क्योंकि उनके पशु के जो थे वो फसलों को चट कर जाते थे। तो ये जो सारी बातें हैं ये मेसोपोटामिया के कृषि के लिए प्रमुख खतरे के रूप में होती हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, चर्चा करें कि क्या धातु के प्रयोग के बिना शहर का जीवन संभव होगा। Discuss whether city life would have been possible without the use of metals. तो आंसर है, वास्तव में शहर का जीवन पहले माध्यमिक कार्यों से शुरू होता है। यानी माध्यमिक कार्यों का मतलब है सेकेंडरी लेवल वाले कार्य होते हैं, यानी कि प्राथमिक कार्यों से जब हम द्वितीयक कार्यों में, द्वितीयक क्षेत्र में जाते हैं अर्थव्यवस्था के, तो वो शिल्प कार्य आदि होते हैं, जो कि लोहार गिरी है, बढ़ईगिरी है, मूर्ति कला, नक्काशी, भवन निर्माण आदि का कार्य है, वो उनसे शुरू होता है शहर का निर्माण। तो उसके लिए जो है उपकरणों की आवश्यकता होती है इन शिल्पकारों को, क्योंकि ये उपकरण जो है केवल धातुओं से बनाए जा सकते हैं, जो कि तुर्की और ईरान से या खाड़ी के देशों से आयात किए जाते थे। तो ये धातुएँ वहाँ से मंगाई जाती थी, क्योंकि ये मेसोपोटामिया में उपलब्ध नहीं होती थे, तो तुर्की और ईरान या खाड़ी के देशों से वो मंगवाते थे। तो वस्तु विनिमय के स्थान पर जब मुद्रा का प्रचलन शुरू हुआ, तब उसके लिए मुद्रा बनाने के लिए यानी कि सिक्के बनाने के लिए भी धातुओं की आवश्यकता बढ़ गई थी, और गहने आदि के निर्माण में और घरेलू उपयोग का सामान आदि बनाने के लिए भी धातुओं की आवश्यकता पड़ती थी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं उपरोक्त आधार पर कि मेसोपोटामिया में शहर का जीवन धातुओं के बिना असंभव था, जिसे वे अन्य देशों से आयात करते थे। तो क्वेश्चन नंबर 20 है, आप शहरीकरण को अलग-अलग कारीगरों, शिल्पकारों और कलाकारों का एक समूह कैसे कह सकते हैं, यानी कि how can you say urbanization and agglomeration of distinct artisan, craftsman and artists. तो इसका उत्तर होगा कि हम शायद ही शहरों में प्राथमिक व्यवसायों जैसे प्रात जैसे कृषि, पशुपालन आदि को देखते हैं, यानी कि शहरों में कृषि और पशुपालन तो असंभव सा होता है और ना के बराबर ही देखने को मिल सकता है। तो शहर वास्तव में माध्यमिक और तृतीयक, माध्यमिक का मतलब यहाँ द्वितीयक से है, तो माध्यमिक यानी कि द्वितीयक और तृतीयक व्यवसायों में लगे कारीगरों, व्यापारियों का एक ग्रिड होता है। तो अंतर निर्भरता यानी कि एक दूसरे के ऊपर जो निर्भरता है तो वो शहरों में देखी जा सकती है, क्योंकि शहर के लोग आत्मनिर्भर होना बंद कर देते हैं और अन्य लोगों के उत्पादों और सेवाओं पर निर्भर करते हैं। उदाहरण के लिए पत्थर की से मूर्ति बनाने वाले को कांस्य उपकरण विशिष्ट पत्थर के स्लैब की आवश्यकता होती है जो उसे व्यापारियों के माध्यम से मिलेगा, क्योंकि पत्थर के मूर्ति बनाने वाले को मूर्ति बनाने का कार्य ही आता है, तो पत्थर का उत्पादन वो नहीं कर सकता, ना ही पत्थर उसके पास मिलेगा, तो उसके लिए जो है वो किसी व्यापारी पर निर्भर करेगा जो उसे पत्थरों की आपूर्ति कर सके। और ऊपर जो परिसर में हम उस कथन को सही ठहराते हैं जो शहरीकरण में अलग-अलग कारीगरों और कारीगरों के समूह के रूप में दर्शाया जाता है, अर्थात जो कारीगर शहरी शहरों में जो कारीगर हैं, शिल्पकार हैं, कलाकार हैं, वो एक समूह के रूप में उनको रहना उनकी मजबूरी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, मेसोपोटामिया में शहर के जीवन में लिखने का क्या महत्व था, स्पष्ट कीजिए। यानी कि what was the importance of writing of city life in Mesopotamia, explain. तो इसका उत्तर है, हम जानते हैं कि सभी समाजों में ऐसी भाषाएं हैं जिनमें कुछ विशेष ध्वनियाँ, कुछ विशिष्ट अर्थ जो देती हैं और इसे मौखिक संचार कहा जाता है। तो ये मौखिक संचार को लेखन के आवश्यकता होती है। तो लेखन भी जो है वो एक मौखिक संचार है, क्योंकि मुख से उच्चारित चीज़ों को ही हम लिखते हैं, लेकिन इसके तरीके अलग हैं। तो मौखिक संचार के इन तरीकों में दृश्य जो ध्वनियाँ हैं उनमें बोली जाने वाली ध्वनियों का प्रतिनिधित्व दिया जाता है और इस तरह से जो है मेसोपोटामिया ने अपने जो संदेशों को व्यक्त करने के लिए व्यापार में लेन देन का रिकॉर्ड रखने और समकालीन अवधि की घटनाओं का रिकॉर्ड करने के लिए कुछ संकेतों और संख्याओं का आविष्कार किया था, जिनके माध्यम से वो लिखते थे। तो शहर के निवासियों के लिए अलग-अलग समय पर होने वाले लेन देन का रिकॉर्ड रखना जो है वो स्वाभाविक है, क्योंकि अलग-अलग व्यक्तियों के साथ जब व्यापार होता है तो लेन देन का हिसाब रखना पड़ता है कि किसको कितना लिया, कितना दिया या क्या बकाया है और किसकी क्या आगे डिमांड हो सकती है। इसको ध्यान में रखने के लिए लेन देन का रिकॉर्ड रखना ज़रूरी है। तो इसमें जो है कई लोग और कई तरह का सामान भी शामिल होता है। तो मेसोपोटामिया जो है वो मिट्टी की पट्टिकाओं पर यहाँ के लोग लिखते थे, लेकिन हम मेसोपोटामिया साइटों पर यानी कि वहाँ पे जो स्थान मिले हैं में सैकड़ों जो है लिखित मिट्टी की पट्टिकाएँ पाते हैं। ये पट्टिकाएँ अनमोल स्रोत हैं जिनसे उस काल से संबंधित सभी चीज़ें पुरातत्वविदों के सामने स्पष्ट हो गई हैं। तो इस तरह से इन पट्टिकाओं के माध्यम से वो पुरातत्वविदों को यहाँ के सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक जीवन के बारे में काफ़ी जानकारी जो है वो उपलब्ध हो पाई है। तो ये सब बातें जो हैं ये लेखन कला के महत्व को स्पष्ट करती हैं। तो इसके बाद लेखन का उपयोग ना केवल रिकॉर्ड रखने के लिए किया गया, बल्कि शब्दकोशों को बनाने यानी कि डिक्शनरी को बनाने, भूमि हस्तांतरण करने के लिए यानी कि भूमि जो है राजा द्वारा किसी को दी गई तो किसके उसके ऊपर कब्जा है, किसके नाम से है, उसको कानूनी वैधता देने के लिए और राजाओं के कामों को बताने के लिए, राजा ने जो नियम बनाए या राजा द्वारा जो प्रजा की भलाई के लिए अच्छे काम किए उनका बखान करने के लिए, उन्हें लोगों तक पहुंचाने के लिए और जो कानूनों में परिवर्तन है उनकी घोषणा करने के लिए एक राजा ने भूमि के प्रथागत कानूनों को बनाया था। तो इस तरह से जो भी कानून बनते हैं उनका भी रिकॉर्ड रखना ज़रूरी होता है। यह 2400 ईसा पूर्व तक सुमेरियन भाषा थी। तो लेकिन इसके बाद जो अक्कदियन भाषा ने में इसे बदल दिया गया। तो भाषा जो है सुमे पहले मेसोपोटामिया में चौबीस सौ ईसा पूर्व तक सुमेरियन भाषा थी, लेकिन बाद में अक्कदी भाषा ने उसका स्थान ले लिया। तो यह भाषा 2000 से अधिक वर्षों तक जारी रही, यानी कि पहली शताब्दी ईस्वी तक भाषा जारी रही। और सुमेरियन भाषा में साहित्य हम भी देखते हैं ऊपर दिए गए महाकाव्य के रूप में। तो सुमेरियन जो है एपिक्स जो हैं, महाकाव्य हैं, उनमें सुमेरियन भाषा में साहित्य की रचना की गई है। एनमर्कर उरुक का शुरुआती शासकों में से एक था और वो काफ़ी महान शासक था। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि लेखन जो है वह मेसोपोटामिया का एक अभिन्न अंग बन गया। क्वेश्चन नंबर बाईस है, मेसोपोटामिया के पारिवारिक मानदंडों के बारे में लिखिए, यानी कि write about the family norms of Mesopotamia. इसका उत्तर है एकल परिवार जिसमें एक व्यक्ति, उसकी पत्नी और बच्चे शामिल थे, मेसोपोटामिया में परिवार का आदर्श था। यानी कि ज़्यादातर परिवार जो है वो एकल परिवार होते थे, उसी को जो है अच्छा परिवार माना जाता था, यानी कि संयुक्त परिवार की प्रथा नहीं थी। तो विवाहित जो पुत्र होते थे और उनका परिवार कहीं-कहीं अपने माता-पिता के साथ रहता था, अन्यथा वो लोग जो हैं अलग ही रहते थे, अलग ही अपना एकल परिवार बसाते थे। तो दूल्हा पक्ष से एक प्रस्ताव और दुल्हन पक्ष की स्वीकृति आवश्यक थी, यानी कि विवाह का प्रस्ताव जो है दूल्हा के परिवार की तरफ से भेजा जाता था और दुल्हन के पक्ष के लोग जब उसे स्वीकृति दे देते थे तो विवाह जो है तय हो जाता था। यानी कि महिलाओं की स्थिति जो है वो पुरुषों से अधिक सुदृढ़ थी इस मामले में। तो दूल्हा पक्ष जो है दुल्हन को पार्टी के लिए उपहार की पेशकश करेगा, यानी कि जो उपहार जो हैं जैसे आजकल दुल्हन के परिवार को दूल्हे के परिवार के लिए देने पड़ते हैं, उसके विपरीत उस समय क्या था कि दूल्हे के परिवार को दुल्हन के परिवार को उपकार, उपहार जो है वो देने पड़ते थे। तो वे शादी के दिन एक साथ खाना खाते थे, यानी कि दोनों पक्ष एक साथ बैठते थे और उनकी भेंट जो है एक मंदिर वगैरह में होती थी, यानी कि विवाह समारोह जो है मंदिर में संपन्न होते थे। तो रेवड़ यानी कि पशुओं के झुंड जो होते थे, खेत और नकदी के रूप में दहेज प्रथा का प्रचलन था, यानी कि दहेज के रूप में या तो पशुओं का रेवड़ दिए जाते थे, काफ़ी सारे पशु दिए जाते थे, खेत दिया जाता था या नकदी दी जाती थी। क्वेश्चन नंबर तेईस है, समय और गणित की गणना करने के लिए सबसे पहले मेसोपोटामिया के लोग कैसे थे और उनका वर्णन करें। तो इसका उत्तर है कि हम जानते हैं कि होने वाली घटनाओं को अगली पीढ़ी को मौखिक रूप से प्रसारित किया जा सकता है और इसके लिए रिकॉर्ड को लिखित रूप में सुरक्षित रखने की आवश्यकता होती है। हालाँकि यह वैज्ञानिक और गणितीय गणना के मामले में नहीं हो सकता, क्योंकि वैज्ञानिक और गणितीय गणनाएँ जो हैं उनके लिए जो है लेखन कार्य जो है वो बहुत ही आवश्यक है। वो खाली पीढ़ी दर पीढ़ी आगे रिकॉर्ड को भेजने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए आवश्यक नहीं है, लेकिन गणनाएँ करने के लिए जैसे आपको पेन पेंसिल की ज़रूरत होती है, कैलकुलेटर्स की ज़रूरत होती है आजकल के समय में, तो उस समय भी गणनाएँ करने के लिए जो है वो लेखन की आवश्यकता होती थी। तो एक लिखित रिकॉर्ड उसी के लिए ज़रूरी है। और पुरातत्वविदों द्वारा पाए गए अवशेषों के रूप में हम स्वचालित रूप से, यानी कि अपने आप ही स्वयं ही मान लेते हैं कि दुनिया में मेसोपोटामिया की सबसे बड़ी विरासत उसकी गणना, समय और गणित की विद्वानों की परंपरा जो है वो उसकी सबसे बड़ी देन है जो गणित के क्षेत्र में, समय के क्षेत्र में उन्होंने दी। तो यह जानकर हैरानी होती है कि लगभग 1800 ईसा पूर्व में गुणन और विभाजन तालिकाएँ जो उन्होंने बनाई, यानी कि मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न की उन्होंने टेबल्स बनाए और वर्गमूल तालिकाओं का निर्माण किया, चक्रवृद्धि ब्याज की तालिकाओं का भी निर्माण उन्होंने किया और टैबलेट्स में यानी कि लेखन पट्टिकाओं पर इनको लिखकर रिकॉर्ड भी बनाया। तो और दो का जैसे वर्गमूल वो उन्होंने इस प्रकार निकाला कि एक जमा में चौबीस बटे साठ जमा में इक्यावन बटे छः सौ दो जमा में दस बटे में छः सौ तीन, तो इस तरह से दिया उन्होंने। तो इसका जो उत्तर है वो एक दशमलव चार एक चार दो एक दो नौ छः है। और जो इसका सही उत्तर है जो आजकल वर्तमान में कैलकुलेशन से जो निकाला जाता है वो एक दशमलव चार एक चार दो एक तीन पाँच छः से थोड़ा सा ही अलग है, थोड़ा सा डिफर करता है। तो आप देख सकते हैं कि दशमलव के यहाँ आप देखिए चार और ये पाँच, पाँच स्थानों तक बिल्कुल जो है ये सही है, छठे स्थान से ये थोड़ा सा बस अलग हो जाता है। तो इसका मतलब ये जो है दशमलव के पाँचवें स्थान तक शुद्धता से गणितीय गणनाएं करने में समर्थ थे और इस तरह से हम कह सकते हैं कि उनका गणित का ज्ञान जो है काफ़ी विकसित था। शहरी संस्थाओं के स्कूलों में छात्रों को उन अवधि में, यानी कि उस समय में जब वो स्कूल में पढ़ते थे, एक क्षेत्र की समस्याओं को हल करना पड़ता था, यानी कि जिस क्षेत्र में वो रहते थे उसकी समस्याओं को भी हल करना पड़ता था। जैसे एक उंगली पानी में गहरी होती है, पानी की मात्रा का पता लगाएं, तो यानी कि उन्होंने जैसे एक उंगली पानी में डुबोई तो उसके क्षेत्र का नाप करके बताना है कि इसमें पानी कितना है। तो इस तरह से प्रैक्टिकल नॉलेज दी जाती थी आयतन निकालने की। हम संक्षेप में बता सकते हैं कि मेसोपोटामिया को वर्ष को 12 महीने, यानी कि वर्ष में को उन्होंने 12 महीनों में बांटा। महीने के विभाजन को उन्होंने 4 सप्ताह में किया, यानी कि एक महीना 4 सप्ताह का है। दिन को 24 घंटे में और एक घंटे को 60 मिनट में विभाजित करने के लिए जाना जाता है, जो आज भी प्रचलित है। तो अलेक्जेंडर के उत्तराधिकारियों ने, यानी कि सिकंदर के उत्तराधिकारी ने इस समय विभाजन को अपनाया और वे रोमन दुनिया, इस्लामी दुनिया और मध्ययुगीन यूरोप में क्रमबद्ध तरीके से प्रेषित हुए। अब पुरातत्वविदों ने अपनी खोज के आधार पर निष्कर्ष निकाला था कि मेसोपोटामिया को सौर और चंद्र ग्रहण, सितारों की स्थिति और रात के आकाश में नक्षत्रों के लिए भी जाना जाता है, यानी कि उन्होंने खगोल शास्त्र में भी काफ़ी ज्ञान प्राप्त किया था और इस मामले में उनको महारत हासिल थी। ये सभी उपलब्धियां लिखने के लिए दी गई थी, यानी कि इनका रिकॉर्ड जो उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था लिखित रूप में उन्होंने टैबलेट्स पर, यानी कि लेखन पट्टिकाओं पर इसका उपयोग किया। इसीलिए लेखन प्रणाली जो है वो नाभिक थी। नाभिक का मतलब सेंटर थी, और जिसके चारों ओर, जैसे नाभिक के चारों ओर जो उसके न्यूक्लियस के चारों तरफ परमाणु में घूमते रहती हैं वस्तुएं, तो उसी प्रकार जो है उसके चारों ओर जो है इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन जैसे न्यूक्लियस के चारों तरफ घूमते हैं, तो उसी प्रकार लेखन प्रणाली जो है एक नाभिक है और उसके चारों ओर जो है खोजों का विकास हुआ था। तो यही जो है लेखन कला के महत्व को प्रदर्शित करता है। क्वेश्चन नंबर 24 है, आपको क्या लगता है कि असुरबनीपाल और नाबोनिडस प्रारंभिक मेसोपोटामियन परंपराओं को पोषित करते हैं? तो आपको बताना है कि इन दोनों ने जो है मेसोपोटामिया की परंपराओं को आगे बढ़ाया और उनमें कुछ वृद्धि की। तो इसका उत्तर इस प्रकार होगा। तो हम नीनवे में पुस्तकालय जो असुरबनीपाल ने बनवाया था के उपलब्ध साहित्य के अवशेषों और मिट्टी की पट्टिकाओं पर स्वतंत्र बेबीलोन के अंतिम शासक नाबोनिडस द्वारा दिए गए लेखों के आधार पर ऐसा सोचते हैं कि इन्होंने परंपराओं को आगे बढ़ाया। पुरातत्वविदों द्वारा की गई खोजों के अनुसार अंतिम जो असीरियन राजा थे उन्होंने अपनी राजधानी को नीनवे में बसाया था और 668 से 627 ईस्वी पूर्व के दौरान उन्होंने शासन किया था। तो इस प्रकार नेबोडियस ने 366 से 331 ईसा पूर्व के दौरान शासन किया और बेबीलोन अपने शासन के दौरान दुनिया का प्रमुख शहर था।
तो यह 850 हेक्टेयर से अधिक भूमि पर तिहरी दीवार में, यानी कि तीन दीवारें इसके शहर के चारों तरफ खींची गई थी, महान महलों और मंदिरों का एक सीढ़ीनुमा टावर और अनुष्ठान केंद्र के रूप में स्थापित। तो पुरातत्वविदों के द्वारा यह पता लगाया गया है कि उक्त राजा के रूप में असुरबनीपाल ने इतिहास, महाकाव्यों, शगुन साहित्य, ज्योतिष, भजन और कविताओं पर सैकड़ों मिट्टी की पट्टिकाओं युक्त एक पुस्तकालय स्थापित किया था निनवे में। तो इस तरह से उन्होंने यहाँ के मेसोपोटामिया के इतिहास, साहित्य और यहाँ के ज्ञान विज्ञान और को जो है सुरक्षित पुस्तकालय में रखा और आगे पहुँचाने का कार्य किया। राजा ने स्वयं घोषणा की थी कि उन्होंने टैबलेट की जांच की है, यानी कि लेखन पट्टिकाओं की जांच की है और भविष्य में इनका उपयोग के लिए जो है पुस्तकालय में संग्रहित किया है और लोगों को इसका उपयोग करना चाहिए ताकि भविष्य में अपने प्राचीन परंपराओं को, अपनी संस्कृति को वो जान सकें। तो यह घोषणा खुद मेसोपोटामिया की परंपराओं को जीवित रखने के लिए उनकी रुचि को प्रदर्शित करती है। तो इस तरह जब हम नेबोडियस के बारे में बात करते हैं तो हम अपने स्वयं के लेखन से पाते हैं कि वह कैसे धर्म के प्रति सादृश्यता रखने में रुचि रखते थे। तो यह उल्लेख करना प्रशंसनीय है कि उन्होंने अपनी बेटी को उच्च पुजारिन के रूप में नियुक्त किया था, यानी कि उन्होंने अपनी बेटी को पुजारिन के रूप में मंदिर में भेजा। तो एक तरह से जैसे अशोक ने अपने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था, तो उसी तरह से उन्होंने भी अपनी बेटी को जो है उच्च पुजारिन के रूप में नियुक्त किया। इस तरह से महिलाओं को पुजारी के रूप में नियुक्त करने की परंपरा जो है वो नेबोडियस ने शुरू की थी और उनकी वर्दी का भी चयन किया था। तो जैसा कि उन्होंने पुजारी की नक्काशीदार छवि में देखा था। तो फिर से मेसोपोटामिया की परंपरा की निरंतरता को बहाल करने के लिए उनकी दिलचस्पी मरम्मत से पूर्व निर्धारित है और अकद के राजा सरगोन की टूटी हुई मूर्ति से किया। जब उन्हें सरगोन के टूटी हुई मूर्ति मिली तो जो 2370 ईसा पूर्व के आसपास जिसने शासन किया, तो उन्होंने उसने खुद को मिट्टी की एक पट्टिका पर लिखा है कि देवताओं के प्रति श्रद्धा बनाए रखने और राजा के प्रति सम्मान के लिए वह कुशल कारीगरों को बुलाएगा और मूर्ति को दुरुस्त कराएगा। तो क्वेश्चन नंबर 25 है, मेसोपोटामिया शहर सभ्यता के लिए क्यों जाना जाता है, उस सभ्यता की मुख्य विशेषताओं पर चर्चा कीजिए। यानी कि why is Mesopotamia known for city civilization, Discuss the main characteristics of the civilization. तो इसका उत्तर है मेसोपोटामिया शहर वर्तमान में इराक गणराज्य का हिस्सा है और इसकी भौगोलिक स्थिति को निम्नानुसार दर्शाया जा सकता है कि उत्तर पूर्व में हरे भरे मैदान है, उत्तर पूर्व का एक इलाका है जो यानी कि उत्तर में स्टेपी, पूर्व में दजला की सहायक नदियाँ, दक्षिण में एक रेगिस्तान है। तो दक्षिण में रेगिस्तान शहरों का समर्थन करता है क्योंकि फरात और दजला नदियाँ यहाँ गाद और कीचड़ ले जाती थी, जिससे रेगिस्तान को उपजाऊ बना दिया था। तो इस रेगिस्तान में पैदा होने वाली फसलें गेहूं, जौ, मटर या दाल हैं। तो इनका उपयोग जो है वहाँ के लोग जो है कृषि कार्य के लिए गेहूं, जौ, मटर और दाल आदि का उत्पादन करते थे। और स्टेपी घास भूमि है जहाँ भेड़ बकरियों और मवेशियों को पाला जाता था। तो इस तरह से डेयरी उद्योग को यहाँ काफ़ी महत्व मिला। इसके अविरल मैदानों में पेड़ और जंगल हैं और यह भूमि फसलों को उगाने के लिए पर्याप्त वर्षा प्राप्त करती है। तो इस तरह से यह जो भूमि है काफ़ी उपजाऊ हो गई थी। और टिग्रिस और इसकी सहायक नदियां जो है ईरान के पहाड़ों में संचार का मार्ग प्रदान करती थी। तो ये नदियां ना केवल कृषि कार्य के लिए उपयोगी थी बल्कि व्यापार के लिए भी यातायात के साधन के रूप में प्रयोग की जाती थी। तो असीरिया, निनवे, निमरुद, असुर, बगदाद, बेबीलोन, अबासुलेबिक, अरुक और उरुक और उर जो हैं पुरातत्विक स्थल थे जहां यह सभ्यता पाई गई थी। तो ये जो हैं इनके प्रमुख शहरों के नाम हैं। इस प्रकार मेसोपोटामिया जो है यूफ्रेटस और टिग्रिस यानी कि दजला और फरात नदियों के बीच में मौजूद है और इसकी समृद्धि शहर के जीवन, समृद्ध साहित्य और गणित और खगोल विज्ञान के लिए इसको जाना जाता है। पूर्वी मध्य सागरीय उत्तरी सीरिया और तुर्की ने 2000 ईसा पूर्व के बाद अपनी लेखन प्रणाली का पालन किया। इस भूमि की भाषा सुमेरियन और अक्कदी थी, यानी कि पहले सुमेरियन भाषा यहाँ बोली जाती थी और फिर बाद में अक्कदी ने उसका स्थान ले लिया। यह हिब्रू के समान है और 1000 ईसा पूर्व के बाद तक यह व्यापक रूप से बोली जाने लग गई थी। और महत्वपूर्ण शहर जो थे मेसोपोटामिया के वो उरुक, उर, मारी और असुलाबेखिक और असीरिया थे। क्वेश्चन नंबर 26 है, कैसे मेसोपोटामिया की कहानी और बाइबल में जो उल्लेख आता है वो अनुरूप हैं, यानी कि एक जैसे हैं। How the Mesopotamian story and that mentioned in Bible are analogous. तो इसका आंसर है, तो परमेश्वर ने नोहा को कहा कि जब जल प्रलय आएगी तो हमारे को पृथ्वी को नष्ट जब हो जाएगी तो यहाँ पर जो जीव हैं उनको हमें बचाना है। तो उस जीवन को विलोपन से बचाने के लिए उन्होंने क्या उपाय किया कि उन्होंने एक विशाल बॉक्स लिया और उसमें सभी प्रजातियों के जीवों की एक एक प्रजाति थी। तो उसमें दोनों ही यानी कि पौधे और जानवर थे जो दुनिया में उस समय उपलब्ध थे, तो उनकी वो प्रजातियाँ उसमें भीतर उन्होंने बैठा ली और एक विशाल नाव जो है वो पानी में उतार दी। तो इस तरह से नोहा या नूह जो है उसने सभी प्रजातियों के जीवों, पेड़ पौधों आदि की एक एक जो प्रजाति थी वहाँ सुरक्षित रख ली। तो इस प्रकार विशाल जो जल प्रलय है उसमें पृथ्वी जो नष्ट नहीं हो सकी और उसमें जीवन जो है वो पुनः स्थापित नोआ ने कर दिया था। तो इसी कहानी को मेसोपोटामिया के कथा में पुनर्स्थापित बाइबल में नोहा के लिए मानव के उत्पन्न होने की कहानी में के मामूली परिवर्तन को छोड़कर, यानी कि एडम और ईव वाली जो कहानी है कि किस प्रकार से मानव की उत्पत्ति हुई, उसको छोड़कर थोड़ा बहुत परिवर्तन करके वही की वही कहानी जो है मेसोपोटामिया की कथा में भी पुनर्स्थापित की गई है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि मेसोपोटामिया की कहानी और बाइबल की कहानी जो है वो लगभग एक समान ही है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, मेसोपोटामिया सभ्यता की महत्वपूर्ण विशेषताओं का वर्णन करें और बताएँ कि पुरातत्वविदों ने उस काल के शहरों, संस्कृति, समाज और पारिवारिक लक्षणों के बारे में इतनी सारी बातें कैसे बताई। तो इसका उत्तर है, मेसोपोटामिया सभ्यता की महत्वपूर्ण विशेषताओं को निम्नानुसार जो है संक्षिप्त किया जा सकता है। पहला है कि पुरातत्वविदों द्वारा खोजी गई पहली लेखन शैली जो है 3200 ईसा पूर्व की अवधि से संबंधित है, यानी कि ईसा के जन्म से 3200 साल पहले जो है लेखन शैली की खोज हुई है और इससे संकेत और संख्याएँ जैसे चित्र वगैरह शामिल हैं। और दूसरा यह है कि दुनिया की पहली शहरी सभ्यता है, यह सिंधु घाटी सभ्यता से 600 साल पहले की बात बताती है कि वो सब शहरीकरण वहाँ हो गया था। यहाँ की पहली ज्ञात भाषा जो सुमेरियन थी, जो धीरे धीरे 2400 ईसा पूर्व में अकद्दी द्वारा जो है प्रतिस्थापित कर दी गई थी। तो पहले सुमेरियन भाषा बोली जाती थी, तो 2400 ईसा पूर्व के लगभग अकद्दी भाषा ने जो है उसका स्थान लेना शुरू कर दिया था। तो यह पहली सभ्यता थी जहाँ लेखन में क्यूनिफॉर्म लिपि का उपयोग किया गया था और यह देहाती खाना बदोश यानी कि अकद्दियों, एमोरिया, असीरिया और सामंतों की सभ्यता थी। और वार्का हेड यानी कि एक महिला के खंडित सिर की मूर्ति से पता लगता है कि यह सभ्यता 3000 ईसा पूर्व से पहले की भी जो है यहाँ मूर्ति कला जो है प्रगति पर थी। और यानी कि क्योंकि तीन हज़ार साल से भी पुराना सिर मिला है, तो इसका मतलब उस समय जो है वहाँ पे मूर्ति कला प्रचलित थी। तो यह मूर्ति कला का एक विश्व प्रसिद्ध नमूना है जो महिला के मुख, ठोड़ी और गाल के नाजुक मॉडलिंग के लिए प्रशंसित है। तो यहाँ पे जो उनके जिस प्रकार से उभरे हुए जो और तीखे नाक नक्श वाले जो आ, महिला के मुख की आकृति बनाई गई थी वो प्रशंसा के योग्य है और वो अपने कला में यूनानी सभ्यता के जो मूर्तियाँ हैं उनको भी मात देती है। तो इसे तुर्की के कठोर पत्थर से बनाया गया है और मूर्तिकार ने आँखों और भौहों को उभारने के लिए लैपिस नाजुली शैल और बिटुमिन का प्रयोग शालीनता से किया है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि तुर्की से पत्थर मंगाकर जो है इस मूर्ति को बनाया गया और विभिन्न वस्तुओं का उपयोग करके इसको जो है खूबसूरत इसके मुख आकृतियों को उभारा गया। तो यह सभ्यता जहाँ छः सौ अड़सठ से छः सौ सत्ताईस ईस्वी पूर्व के दौरान असीरियन राजा असरबनीपाल द्वारा स्थापित पहली लाइब्रेरी थी। तो इसके अलावा जो है इसमें इतिहास, महाकाव्य, साहित्य, ज्योतिष, भजन और कविताओं की कई सौ मिट्टी की पट्टिकाएँ थी। फिर यह पहली सभ्यता थी जिसमें शासकों के लेखन के काम जो है वो लेखकों को उन्होंने सौंप दिया था और वे लेखन प्रणाली को बहुत पहले से ही महत्व दे रहे थे। तो इसकी सबसे उन्नत स्थिति में वास्तुकला यानी कि जो आर्किटेक्ट है, भवन निर्माण कला है, वो काफ़ी उन्नत थी और हम केवल इस सभ्यता को बहुत पहले से ही देख रहे हैं कि भवन निर्माण कला इनकी काफ़ी उपयुक्त थी। तो मारी के राजा जिमलिनियम का जो महल है वो देखने लायक था और दूर दूर के राज्यों से, दूर देशों से लोग इसको देखने के लिए लालायित रहते थे। महल की योजना दर्शाती है कि कैसे कुशलता से भवन का निर्माण किया गया था। प्रवेश द्वार, ऑडियंस हॉल, बाहरी अदालत, आंतरिक अदालत, रसोई, आंगन, लेखन कार्यालय, शौचालय और स्नानगृह इस शानदार इमारत की विशेषताएं हैं। जैसा कि विषय में वर्णित है, इन सभी कमरों और हॉलों को खूबसूरती से पक्का किया गया था और दीवारों और छत पर पेंटिंग देखने लायक है। तो 260 कमरे और 2.4 हेक्टेयर का क्षेत्र इसमें महल में कवर किया गया था और यहाँ की सीलें जो हैं वो शानदार आकृति और माप की हैं और इन्हें बेलनाकार रूप से एक छड़ी के साथ लगाया गया था ताकि इन्हें सीलिंग के लिए बनाई गई वस्तुओं पर लुढ़काया जा सके। तो विभिन्न जानवरों के क्यूनिफॉर्म लेखन और चित्र जो हैं हम यहाँ पर देख सकते हैं। ये मोहरें जो हैं पत्थरों पर अंकित थी और शायद ईरान से आयातित पत्थरों पर ये विशेष रूप से बनाई जाती थी। तो यह पहली सभ्यता थी जिसमें युद्ध के नेताओं को जो है या देवताओं को मंदिर निर्माण में योगदान देना शुरू किया। यानी कि युद्ध जीतने के बाद जो लूट का सामान आता था तो या धन प्राप्त होता था, उसे मंदिर निर्माण के लिए उपयोग किया जाता था और यह पुरुषों को बाहर लाने के लिए भेजती थी। तो सामान लाने के लिए बाहर से जो अभियान भेजे जाते थे उसमें पुरुषों को जो है बाहर से सामान लाने के लिए भेजा जाता था, यानी कि अभियानों पर भेजा जाता था। तो देवता और समुदाय के लाभ के लिए पाँच पत्थर और धातु और मंदिर को धनराशि के वितरण को एक कुशल तरीके से व्यवस्थित करके उन चीज़ों के लिए लेखांकन करके जो बाहर आई और बाहर चली गई, यानी कि जो भी चीज़ें वहाँ मंदिरों के लिए आती थी या बाहर जाती थी उनका लेखांकन किया जाता था, यानी कि उनको लिखा जाता था। उन्होंने अपने गाँव में चुनिंदा स्थानों पर मंदिरों का निर्माण और पुनर्निर्माण शुरू किया। चंद्रमा, उर या इवाना जो है प्रेम और युद्ध की देवी, उनके प्रमुख देवी देवता थे। तो शहरों, संस्कृति, समाज और पारिवारिक लक्षणों के बारे में बात करते हैं तो शहर जो है वो दक्षिण मेसोपोटामिया में पाँच हज़ार ईसा पूर्व में शहरों का जो विकास जो है वो शुरू हो गया था और ये मंदिरों के आसपास व्यापार केंद्रों के रूप में या शहरी नगरों के रूप में विकसित हुए। यानी कि शहर तीन प्रकार के थे, जो मंदिर नगर थे यानी कि मंदिरों के आसपास विकसित हुए, व्यापार के केंद्र थे जो व्यापार के केंद्र जैसे बंदरगाह पे या नदी मार्गों पर जो है व्यापारिक साधनों पर ये बनते थे, और राजा की राजधानियों के रूप में या किलों के रूप में या सैनिकों के शिविरों के रूप में शाही शहर जो बनते थे वो होते थे। तो इन लोगों ने पहले मंदिरों का निर्माण शुरू किया। सबसे पहला ज्ञात मंदिर जो है एक छोटा मंदिर था, बिना पक्की ईंटों से बना था। दरअसल मंदिर तेल प्रसंस्करण यानी कि तेल निकालने, उसको साफ करने, अनाज पीसना, फैलाना और ऊनी कपड़ों की बुनाई जैसी विभिन्न गतिविधियों के केंद्र होते थे। तो मंदिर खाली धार्मिक कार्यों के लिए नहीं बल्कि दैनिक उपयोग के कार्यों के लिए भी उपयोग में किए जाते थे। तो व्यापारियों के नियोक्ता जो होते थे, यानी कि व्यापारियों की नियुक्ति भी यहीं से की जाती थी मंदिरों से, और जो मंदिरों द्वारा वितरण किया जाता था सामान का तो उसका लिखित रिकॉर्ड के रक्षक और अनाज के आवंटन जो है ये सभी मंदिरों के पास ही होता था, यानी कि मंदिर से ही ये इनका रिकॉर्ड मेंटेन किया जाता था। तो इस प्रकार धीरे धीरे मंदिरों के परिसर में गतिविधियां विकसित हुई और ये मुख्य शहरी संस्थान बन गए। तो मारी जो है एक व्यापारी शहर था जिसके राजा जिमलिनियम ने 1810 से 1760 ईसा पूर्व के दौरान राजधानी को बसाया था। यहाँ के अधिकतर लोग ग्रामीण थे और कृषि और पशुपालन इनके मुख्य व्यवसाय थे। एक अन्य शहर उर था जहाँ अनियोजित निर्माण के साथ एक घनी बस्ती थी और पुरातत्वविदों ने पाया है दूसरा ये है कि सोसाइटी जैसा कि हम जानते हैं, यानी कि समाज के बारे में जो हम जानते हैं, भौगोलिक परिस्थितियाँ किसी विशेष भूमि में रहने वाले लोगों के खाने की आदतों, पहनावा, घर और आश्रयों के निर्धारण को करती है। तो और मेसोपोटामिया सभ्यता घास के मैदानों, रेगिस्तानों, पहाड़ों, नदियों की निकटता के साथ एक जगह में विकसित हुई दजला और फरात नदियों में। तो इसीलिए खाना बदोश और पशुपालन करने वाले लोग यहाँ रहते थे। इनमें अकदियन, एरोनाइट्स, असीरियन और आरामियन लोग जो थे वो शामिल थे। उदाहरण के लिए मारी के राजा एमोराइट्स थे, जिनकी पोशाक जो है मूल निवासियों से भिन्न थी। और ये जो है इसका मतलब ये है कि वहाँ का राजा जो था वो मारी के लोगों के समान नहीं था, यानी कि बाहर से आए हुए लोग थे। तो यहाँ का समाज जो है अनियोजित कॉलोनियों में रहा करता था, सिवाय एक शाही महल के। तो यहाँ के पारिवारिक लक्षण ये थे कि यहाँ जो है एकल परिवार प्रणाली जो थी वो उसे खुले तौर पर अपनाया जाता था। हालांकि एक विवाहित पुत्र और उसका परिवार जो है वो अक्सर अपने माता-पिता के साथ रहा करते थे, तो ये कम ही ऐसा देखने में मिलता था संयुक्त परिवारों में। तो पिता परिवार के मुखिया होते थे। तो इस प्रकार से जो पारिवारिक जीवन है वो ये है तो कि हेड ऑफ द फैमिली जो है वो पिता होता था, यानी कि परिवार जो है वो पितृसत्तात्मक था। तो पुरातत्वविदों द्वारा खोजी गई मिट्टी की पट्टिकाओं के रूप में जो लिखित दस्तावेज मिले हैं उनके अनुसार व्यवस्थित विवाह प्रणाली यहाँ प्रचलन में थी। और शादी की इच्छा के बारे में एक घोषणा की गई थी कि दुल्हन के माता-पिता शादी के लिए अपनी सहमति देते थे, यानी कि वर पक्ष द्वारा जो है शादी की इच्छा जाहिर की जाती थी, लड़की के यहाँ जो है रिश्ते के लिए भेजा जाता था और अगर दुल्हन के माता-पिता शादी के लिए सहमत हो जाते थे तो विवाह संपन्न हो जाता था। तब दूल्हे के लोगों द्वारा दुल्हन के लोगों को उपहार दिए जाते थे। और दहेज प्रथा का भी प्रचलन था, क्योंकि शादी के समय दुल्हन के पिता द्वारा विरासत में उसका हिस्सा दिया जाता था, यानी कि दुल्हन के पिता जो है वो दुल्हन को, यानी कि जो लड़की होती थी, वधू होती थी, उसको वो अपने जो परिवार में उसकी पारिवारिक संपत्ति में जो हिस्सा होता था वो उसे दहेज के रूप में दे दिया जाता था। विवाह के बाद भी लड़की का ही, यानी कि कन्या का ही अधिकार जो है उस स्त्री धन पे बना रहता था। आपने जो अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाएं और आपको इस श्रृंखला में जुड़े रहना है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें रेड बटन दबाकर, और बेल आइकन भी ज़रूर दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। शीघ्र ही मिलते हैं अगले पार्ट के साथ, जिसमें तीन महाद्वीपों में फैला हुआ जो साम्राज्य रोमन साम्राज्य है उसके सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो हैं हम अगले वीडियो में आपको करवाएंगे। धन्यवाद।